हेलो फ्रेंड्स, मेरे इस palmistry and astrology video channel पे आपका स्वागत है। तो आज हम एनालिसिस करेंगे इस हैंड का और चेक करेंगे इसमें क्या-क्या नई चीजें हमें सीखने के लिए मिलती हैं। तो एज यूजुअल शुरू करूंगा फिंगर्स के एनालिसिस से, उसके बाद चेक करेंगे फिंगर्स की सेटिंग को एंड माउंट्स को, और सबसे लास्ट में हम चेक करेंगे लाइंस को। इस तरह से पूरे हैंड का जो एनालिसिस हम कंप्लीट करेंगे। तो चलिए मैं शुरू करने जा रहा हूं, साथ साथ ड्रॉ करता जाऊंगा आपके लिए ताकि आपको समझने में कोई दिक्कत ना हो। यहां पर आप देख सकते हैं इनकी जो हथेली है एक स्क्वायरिश फॉर्म में नजर आ रही है, कुछ इस तरह की शेप इनकी हथेली की जो यहाँ पर इंडिकेट करती है काफी हार्ड वर्किंग टाइप की नेचर को। और अगर इनकी फिंगर्स को देखा जाए तो काफी थिक फिंगर्स हैं और बहुत ही बारीक रेखाएं, खड़ी रेखाएं इनकी फिंगर्स के ऊपर नजर आ रही हैं। कुछ इस तरह की बारीक लाइंस आपको यहाँ पर दिखाई दे रही होंगी, यह इंडिकेट करती हैं कि ऐसा व्यक्ति काफी फ्रेंडली नेचर का होता है। और अगर हम इनकी फिंगर की लेंथ को देखें तो यहाँ पर इनकी सूर्य फिंगर की जो लेंथ है वो ज्यादा है इनकी बृहस्पति फिंगर से, जिस वजह से क्रिएटिविटी इनके भीतर काफी अच्छी रहेगी, काफी अच्छा सोशल सर्कल यहाँ पर यह क्रिएट कर सकते हैं। और अगर हम बृहस्पति फिंगर को देखें तो यह भी बहुत ज्यादा शॉर्ट नहीं है, एक एवरेज लेंथ में है बृहस्पति फिंगर, जिस वजह से काफी अच्छी नॉलेज इनकी रहेगी, अच्छी लीडरशिप क्वालिटीज इनके भीतर रहेंगी। और थिकनेस अगर हम फिंगर्स की देखें तो आप देख सकते हैं यहाँ पर काफी थिक नजर आ रही हैं फिंगर्स, जो इंडिकेट करती हैं काफी अच्छी एनर्जी और स्टैमिना को। आगे आप देख सकते हैं इनकी शनि फिंगर को बिल्कुल स्ट्रेट है, कोई भी कमी यहाँ पर नजर नहीं आ रही। शनि माउंट थोड़ा सा दब रहा है, जिस वजह से लाइफ में हार्डवर्क काफी ज्यादा रह सकता है, लेकिन यह मेहनती होने के साथ साथ इन्हें कामयाबी दिलाने में भी हेल्प करेगा। और आप देख सकते हैं यहाँ पर इनकी मरकरी फिंगर को, मरकरी फिंगर की लेंथ अच्छी है, लेकिन मरकरी फिंगर थोड़ी सी लो सेट हो रही है यहाँ पर, जो इंडिकेट करती है थोड़ी शाई नेचर को, लेकिन कम्युनिकेशन स्किल्स इनके काफी अच्छे रहने वाले हैं। कम्युनिकेशन स्किल्स में मुझे कोई भी प्रॉब्लम नजर नहीं आ रही। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और चेक करते हैं इनके सभी माउंट्स को, और उसके बाद हम इनकी रेखाओं को भी चेक करेंगे। तो अगर मैं यहाँ पर एक लाइन ड्रॉ करता हूं तो कुछ इस तरह की लाइन बनकर सामने आ रही है, जिसमें आप देख सकते हैं इनके तीनों माउंट्स, गुरु माउंट, शनि और सूर्य माउंट को स्पेस बहुत अच्छी मिल पा रही है। और यह जो मरकरी माउंट है यहाँ पर यह लो सेट हो रहा है, थोड़ा सा नीचे की तरफ है, जिस वजह से व्यक्ति के भीतर थोड़ी शाई नेचर रहने के चांसेस बढ़ जाते हैं। माउंट्स जितने ज्यादा हाई सेट होते हैं उतनी ज्यादा अच्छी क्वालिटी उनकी रहती है, लेकिन अगर लो सेट भी हो परंतु उभरा हुआ माउंट हो, जैसे आप यहाँ पर देख सकते हैं इनका जो माउंट ऑफ मरकरी है यहाँ पर काफी उभरा हुआ है, यह जो एरिया है ऊपर की तरफ उठा हुआ है, यह भी अच्छे रिजल्ट देता है। इसकी वजह से कम्युनिकेशन स्किल्स अच्छे रहेंगे, थोड़ी शाई नेचर, लेकिन साथ साथ यहाँ पर इनके हाथ में काफी अच्छी मरकरी रेखा भी नजर आ रही है। अब देख सकते हैं यह जो लाइन है जो जीवन रेखा से शुरू होकर ऊपर की तरफ बढ़ती है ये रेखा, एक डीप कट लाइन है, जिस वजह से इनका बिजनेस एक्यूमेन काफी स्ट्रांग रहेगा। मरकरी लाइन का अच्छा होना व्यक्ति को बिजनेस करने की कैपेबिलिटी देता है। उसके साथ साथ अगर हम इसी रेखा के सहयोग से बनने वाले ट्रायंगल को देखें तो वो भी इनके हाथ में काफी स्ट्रांग बन रहा है। आपको ड्रॉ करके दिखाना चाहूंगा। मनी ट्रायंगल के लिए तीन रेखाएं होना जरूरी है। जैसे ये नीचे से ऊपर की तरफ जो चलने वाली रेखा है इसको कहा जाता है भाग्य रेखा, और इस साइड से नीचे की तरफ चलने वाली रेखा को कहा जाता है मस्तिष्क रेखा, और यह जो रेखा लाइफलाइन से निकलकर ऊपर की तरफ बढ़ रही है इसको कहा जाता है मरकरी लाइन। इन तीनों रेखाओं से यह सेंटर में एक ट्रायंगल की फॉर्मेशन हो रही है। इस तरह का ट्रायंगल जो रहता है इसे मनी ट्रायंगल का नाम दिया जाता है, और जिनके हाथ में ऐसा ट्रायंगल बनता है ऐसे व्यक्ति अपनी मेहनत के बलबूते पर लाइफ में काफी पैसा कमाते हैं और काफी सारा पैसा अपने पास स्टोर भी कर लेते हैं। तो यहाँ पर हमने देखा मरकरी रेखा का बेनिफिट, मरकरी रेखा होना और एक अच्छा ट्रायंगल बनना व्यक्ति के लिए काफी लाभदायक रहता है। आगे बात करते हैं सूर्य माउंट की। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं सूर्य माउंट हाई सेट है, लेकिन सिर्फ हाई सेट होने से ही सभी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती। अमाउंट साथ में उभरा हुआ भी होना चाहिए। जिस तरह से इनका मरकरी माउंट उभरा हुआ है और इनका बृहस्पति माउंट उभरा हुआ, अगर इस तरह से उभरा हुआ माउंट हो तो अच्छे रिजल्ट देता है। तो यहाँ पर इस माउंट का हाई सेट होने के साथ साथ डिप्रेस्ड होना यहाँ पर बहुत ज्यादा नेम एंड फेम का प्रॉमिस नहीं दे रहा। सूर्य रेखा मौजूद है यहाँ पर, आप देख सकते हैं इस साइज की जो हार्ट लाइन के बिल्कुल पास से शुरू होकर ऊपर की तरफ चल रही है, जिस वजह से एक अच्छा सोशल सर्कल तो यह क्रिएट कर लेंगे, लेकिन वो भी ओल्ड एज में चलकर। यहाँ पर यंग एज में बहुत ज्यादा नेम एंड फेम और रिकॉग्निशन होने के चांसेस नजर नहीं आ रहे। ओल्ड एज में चलकर अच्छा सोशल सर्कल, लेकिन बहुत ज्यादा यश नहीं रहेगा क्योंकि सूर्य माउंट बहुत ज्यादा प्रोमिनेंट नजर नहीं आ रहा। आगे बात करते हैं शनि माउंट की। शनि माउंट भी सूर्य माउंट की भांति दबा हुआ है, और अगर शनि माउंट दब रहा हो तो व्यक्ति को काफी ज्यादा मेहनत लाइफ में करनी पड़ती है, तो इस चीज के चांसेस ज्यादा रहेंगे। इन्हें कुछ भी बहुत इजीली नहीं मिलेगा क्योंकि काफी मेहनत यहाँ पर लिखी है, लेकिन मिलेगा सब कुछ क्योंकि एक बहुत अच्छी भाग्य रेखा है इनके हाथ में। आपको दिखाना चाहूंगा कंप्लीट रेखा को। यहां से शुरू होती हुई भाग्य रेखा जो बेस है हैंड का, यहां से इनकी भाग्य रेखा शुरू होती हुई पहले तो यहां पर 35 के आसपास की एज तक रुकती हुई, उसके बाद फिर से आगे कंटिन्यू होती हुई और यहां पर आकर एक फिश जैसा चिन्ह भी क्रिएट होता हुआ। कुछ इस तरह की भाग्य रेखा इनके हाथ जो इंडिकेट करती है 35 के आसपास की एज में थोड़े चेंजेस लाइफ में, लेकिन आगे काफी अच्छा प्रोफेशन रहेगा, बेटर रहेगा क्योंकि भाग्य रेखा कंप्लीट है, बेशक थोड़ी सी ओवरलैप्ड है जिसकी वजह से थोड़ी मेहनत ज्यादा रहेगी, लेकिन काफी अच्छे बेनिफिट्स इन्हें इस भाग्य रेखा के मिलेंगे। इस तरह का त्रिकोण का और फिश का चिन्ह यहां पर बनना, शनि माउंट के ऊपर कहीं भी इस तरह का चिन्ह बनता है तो ऐसे व्यक्ति का रुझान ऑकल्ट साइंसेस की तरफ हो सकता है, काफी इंटरेस्ट रह सकता है, रुचि रह सकती है ऑकल्ट साइंसेस जैसे palmistry है, एस्ट्रोलॉजी है, मिस्टिक साइंसेज जितनी भी है, टैरो कार्ड रीडिंग है और भी ऐसी बहुत सारी विद्याएँ होती हैं, तंत्र मंत्र जैसी विद्याएँ भी होती हैं। ऐसी चीजों में भी व्यक्ति की रुचि रह सकती है अगर इस तरह का चिन्ह व्यक्ति के शनि माउंट के ऊपर बने और ऐसा व्यक्ति ओल्ड एज में चलकर ऐसी चीजों को सीखने की कोशिश भी कर सकता है। ओवरऑल काफी अच्छे माउंट्स यहाँ पर इनके नजर आ रहे हैं। अब बात करते हैं बृहस्पति माउंट की, तो आप देख सकते हैं क्लोजअप में बृहस्पति माउंट काफी उभरा हुआ है। ट्राइरिडल जो है बृहस्पति माउंट का बिल्कुल सेंटर के पास बनता हुआ। ट्राइरिडल क्या होता है, जो ऐसी बारीक रेखाएँ रहती हैं जिन्हें हम रेखाएँ जो फिंगरप्रिंट्स वाली लाइंस होती हैं, वो अगर तीनों तरफ से इस तरह से आकर एक त्रिकोण का निर्माण करती हैं, जैसे आप यहाँ पर देख सकते हैं लगभग इस एरिया में इनके ट्राइरिडल की फॉर्मेशन हो रही है। यह जो एरिया है और यह लगभग सेंटर का एरिया बनता हुआ, अगर किसी भी माउंट के बिल्कुल सेंटर में इस तरह का अपेक्स बने तो वो माउंट बहुत अच्छा माना जाता है, उसके रिजल्ट्स होते हैं बहुत अच्छे होते हैं। तो यहाँ पर गुरु माउंट इनका काफी प्रोमिनेंट होता हुआ, गुरु माउंट का प्रोमिनेंट होना व्यक्ति को फैमिली की तरफ से सुख देता है और ऐसे व्यक्ति की नॉलेज काफी अच्छी होती है। नॉलेज से यहाँ मेरा मीनिंग जो डिग्रीज या डिप्लोमाज वाली नॉलेज की बात मैं यहाँ पर नहीं कर रहा हूँ, रिलीजियस नॉलेज और व्यवहारिक नॉलेज व्यक्ति की बहुत अच्छी होती है। ऐसा व्यक्ति सूझवान होता है, समझदार होता है, इनका बृहस्पति स्ट्रांग हो और ऐसे व्यक्ति को लाइफ में धन की कमी भी नहीं होती। तो ये सभी गुण इनके अंदर रहेंगे और स्पिरिचुअल माइंडेड ऐसे व्यक्ति रहते हैं, धर्म के प्रति ऐसे व्यक्ति की काफी ज्यादा निष्ठा रहती है। तो यह एक बहुत ही अच्छा माउंट यहाँ पर इनके हाथ में नजर आ रहा है। आगे चेक करते हैं इनकी हैंड बाकी की मेन लाइंस को। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हार्ट की लाइन में थोड़ी ओवरलैपिंग नजर आ रही है मुझे। हार्ट की लाइन कुछ इस तरह से यहाँ पर आकर थोड़ी ओवरलैप और डबल होती हुई, जो यहाँ पर बहुत अच्छा चिन्ह नहीं है हार्ट की हेल्थ के लिए। ओल्ड एज में चलकर इन्हें कुछ हार्ट से रिलेटेड प्रॉब्लम्स का सामना करना पड़ सकता है, क्योंकि जब भी हार्ट की लाइन ब्रोकन हो और ओवरलैप्ड हो तो ऐसे व्यक्ति को ब्लड प्रेशर से संबंधित दिक्कतें, ब्लड की प्रॉपर जो फ्लो है, फंक्शनैलिटी है जो हार्ट की, उसमें कुछ ना कुछ प्रॉब्लम्स का सामना करना पड़ सकता है। अदरवाइज हार्ट की लाइन यहाँ पर शनि माउंट तक ही पहुँच पा रही है, जो यहाँ पर इंडिकेशन देती है कि थोड़ी सी मटीरियलिस्टिक और सेल्फ सेंटर्ड अप्रोच व्यक्ति की रह सकती है। अदरवाइज यहाँ पर इमोशंस बहुत ज्यादा नहीं रहने चाहिए, लेकिन कुछ हल्का जो एक चिन्ह बन रहा है जिसको हम गर्डल ऑफ वीनस का चिन्ह कहते हैं, वो भी यहाँ पर फॉर्म हो रहा है। आप देख सकते हैं यहाँ पर इसकी वजह से व्यक्ति थोड़ा सा इमोशनल होता है और थोड़ा सा मूडी नेचर का भी रहता है। अदरवाइज यहाँ पर हार्ट की लाइन एक प्रैक्टिकल टाइप की पर्सनैलिटी इनकी दर्शा रही है। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं इनकी लाइन ऑफ माइंड को। माइंड की लाइन भी यहाँ पर थोड़ा सा नीचे की तरफ झुकती हुई नजर आ रही है। अब देख सकते हैं पहले यह माइंड की लाइन बिल्कुल सीधी चल रही है, लेकिन आगे चलकर यह थोड़ा सा डिप ले रही है। कुछ इस तरह से इनकी माइंड की लाइन और यहाँ से ये नीचे की तरफ चलती हुई और जितना ज्यादा डिप गहरा रहता है उतनी ज्यादा इमेजिनेशन, कल्पनाएं व्यक्ति के माइंड में होती हैं। माइंड की लाइन का लंबा होना इंडिकेट करता है कि ऐसे व्यक्ति की मेमोरी काफी अच्छी रहेगी, शार्प माइंडेड पर्सनैलिटी रहेगी। लेकिन माइंड की लाइन का झुकना यह भी इंडिकेट करता है कि कुछ तनाव, कुछ परेशानियां, कुछ दिक्कतें भी बंदे की लाइफ में आ सकती हैं। तो यहाँ पर यह चीज रहेगी, अगर किसी तरह की कोई आर्टिस्टिक क्वालिटी इनके भीतर है तो इन्हें उसको जरूर फॉलो करना चाहिए। जैसे कोई ड्राइंग करते हैं, कुछ लोग डायरी लिखते हैं, कुछ ना कुछ अपनी कल्पनाओं को यूज करते हैं। अगर ऐसा कुछ करते हैं तो लाइफ में इनके लिए ये बेनिफिट रहेगा। अदरवाइज इस तरह का डिप जो रहता है माइंड लाइन में व्यक्ति को थोड़ी सी मानसिक परेशानी तो जरूर देता है। आगे आप देख सकते हैं इनकी लाइन ऑफ लाइफ को। लाइफ की लाइन यहाँ काफी अच्छी डीप कट नजर आ रही है। लाइफ की लाइन की लंबाई भी अच्छी है जो यहाँ पर इंडिकेशन देती है एक लंबी उम्र की। आप देख सकते हैं यहाँ पर कुछ इस तरह की इनकी लाइन ऑफ लाइफ और लगभग यहाँ तक पहुँचती हुई जो यहाँ पर इंडिकेट कर रही है कि एज अच्छी रहेगी। कुछ प्रॉब्लम यहाँ पर हार्ट की लाइन की वजह से आ सकती हैं मिडल एज के बाद, 50 की एज के बाद। लेकिन ओवरऑल अगर देखा जाए तो यहाँ पर अच्छी और लंबी एज का प्रॉमिस आ रहा है इनकी लाइफ लाइन से। तो अगर अपने हार्ट की हेल्थ का बहुत ध्यान रखते हैं तो इनकी एज जो है वो लगभग 80 के आसपास रहने के चांसेस रहेंगे। और इनका जो माउंट है शुक्र माउंट यहाँ पर मुझे काफी प्रोमिनेंट नजर आ रहा है, उभरा हुआ शुक्र माउंट व्यक्ति को थोड़ा खर्चीला भी बनाता है और इस तरह का माउंट होने से व्यक्ति ब्रांड कॉन्शियस होता है, अच्छी चीजों का शौकीन होता है, लग्जरी चीजें ऐसे व्यक्ति को पसंद रहती हैं, थोड़ी कामुकता भी ऐसे व्यक्ति के भीतर अधिक रहती है। और शुक्र से जुड़ी चीजें और व्यवसाय कर सकता है ऐसा व्यक्ति। कॉस्मेटिक्स का काम है, ब्यूटी से रिलेटेड कोई काम है या शुक्र से रिलेटेड एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री से रिलेटेड भी ऐसा अगर व्यक्ति कोई काम करना चाहे कर सकता है। और थोड़ी सी स्पेंड थ्रिफ्ट ऐसा व्यक्ति रहता है, थोड़ा खर्चीला रहता है और थोड़ी कामुकता अधिक रहती है। अदरवाइज कोई भी नेगेटिव, ज्यादा नेगेटिव इफेक्ट नहीं होते शुक्र के प्रोमिनेंट होने के। थोड़ा सा खर्चों पर ऐसे व्यक्ति को अपने कंट्रोल करना चाहिए। और चंद्र को देखा जाए तो चंद्र एरिया यहाँ पर अच्छा नजर आ रहा है। चंद्र एरिया को अगर देखें तो चंद्र एरिया के ऊपर कुछ थोड़ी रेखाएं इस तरह की जो एंग्जाइटी लाइंस कहलाती हैं नजर आ रही हैं। अदरवाइज कोई भी मेजर प्रॉब्लम चंद्र एरिया के ऊपर नजर नहीं आ रही। तो यह कुछ एनालिसिस थे इनके हैंड के बारे में और मेरी कोशिश यही रहती है कि सभी सवालों के जवाब एक ही वीडियो के थ्रू दे पाऊं, लेकिन फिर भी कोई चिन्ह या सवाल रह जाता है तो इनसे रिक्वेस्ट है कि अगर इनका कोई क्वेश्चन पेंडिंग है तो मुझे WhatsApp पे मैसेज करें। मेरा वीडियो वॉच करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।